हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे कक्षा सात का मैथ, जो हम पढ़ेंगे छः ए अभ्यास छः ए पढ़ेंगे। उसका तीन नंबर का चौथा सवाल हम पढ़ रहे थे। देखिए चौथा सवाल में दिया है हमारा, इसके पीछे का जो हमारा तीन ठो सवाल था वो हम पढ़ चुके हैं। अब इसका हम पढ़ेंगे चार नंबर सवाल। तो देखिए सवाल कह रहा है हमारा यक्स प्लस तीन बटा में दो माइनस थ्री एक्स प्लस एक बटा में चार बराबर टू कोष्टक में एक्स माइनस टू बटा में थ्री माइनस टू बटा में वन। इसको क्या करना है, हमें समीकरण को हल करना है और उत्तर की जांच करना है। तो चलिए समीकरण को हल कर लेते हैं। तो हम समीकरण को हल करेंगे अब। तो करेंगे तो जब दो और चार का एलसीएम लेंगे, हम इसे एलसीएम लेकर हल करेंगे तो दो और चार का एलसीएम लेंगे तो हमारा चार होगा। अब जब चार में दो का भाग देंगे तो हमारा दो होगा, दो दूनी के चार। फिर दो में x प्लस तीन का गुणा करेंगे तो हो जाएगा हमारा टू एक्स प्लस छः, दो तिहाई छः, टू एक्स प्लस छः, और ये माइनस जो है वहीं पर लिखा जाएगा माइनस। और चार में चार का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, तो थ्री एक्स। अब देखिए यहाँ पर हमारा माइनस है, यहाँ पर प्लस है, तो plus minus minus three x minus one हो जाएगा बराबर। अब हम इसका करेंगे तो पहले ऊपर करेंगे तो ये दोनों का गुणा कर लेंगे, ये कोष्टक में है और ये बाहर है दो, तो दो का ये दोनों में गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा हमारा टू एक्स माइनस दो दूनी के चार बटा में तीन माइनस दो बटा में एक। तो हम क्या करेंगे, इसे वैसे ही लिख लेंगे, टू एक्स प्लस छः प्लस छः minus three x minus one बटा में फोर बराबर। इसका एलसीएम लेंगे हम तो इसका हो जाएगा हमारा तीन, करेंगे तो इसका हो जाएगा हमारा तीन। जब तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, तो एक में टू एक्स माइनस फोर का गुणा करेंगे तो वही संख्या प्राप्त होगी हमारा। तो हम लिख लेंगे टू एक्स माइनस फोर और ये माइनस वैसे लिखा जाएगा। थ्री में जो दिया हमारा तीन में एक का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा, तीन में दो का गुणा करेंगे तो तीन दूना के छः हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, देखिए हमने बताया था कि जो एलसीएम ये है वो बटा में जो आया है अगर वो कट रहा है तो हम कटा लेंगे, नहीं तो तिरिया का गुणा कर लेंगे, तिरछा तिरछी गुणा कर लेंगे। तो जब हम करेंगे तो कर लेंगे चार में ये जो दिया हमारे ऊपर का उसमें हम चार का गुणा कर लेंगे और जो इधर दिया इसमें हम तीन का ती, तिरछा तिरछी हम गुणा कर लेंगे, तिरिया का गुणा कर लेंगे। तो हम करेंगे तो हो जाएगा हमारा चार दूना के आठ एक्स माइनस चार चौके सोलह माइनस चार छः के चौबीस।
जब हम गुणा करेंगे तो हो जाएगा हमारा, देखिए मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर, जैसे दिया हमारा टू एक्स माइनस चार माइनस छः, इसमें हमें कितने का गुणा करना है, यहाँ पर दिया हमारा चार का, तो हम जब गुणा करेंगे चार का तो हो जाएगा चार दूना के आठ एक्स माइनस चार चौके सोलह माइनस चार छः के चौबीस। तो देखिए इतना आ गया ना हमारा, वैसे ही होगा ये। अब बराबर में करेंगे और तीन का इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा तीन दूना के छः एक्स प्लस तीन छः के अठारह माइनस तीन तिली के नौ एक्स और माइनस तीन एकम तीन। हम इतना कर लेंगे तो अब क्या करेंगे, हम इसको अब पक्षांतर करेंगे। जो हमारा चर वाला संख्या वो एक तरफ करेंगे और अचर वाला संख्या एक तरफ करेंगे। तो क्या करेंगे, ये दिया हमारा आठ एक्स तो इधर ही रहने देंगे और जो इधर हमारा चर वाला संख्या है वो हम इधर ला लेंगे। तो ये हमारा देखिए ये हमारा माइनस में है नौ एक्स तो इधर आएगा तो हो जाएगा प्लस नौ एक्स, और ये हमारा प्लस में है तो हो जाएगा माइनस छः एक्स बराबर ये अठारह वैसे ही लिखा जाएगा और ये माइनस में हमारा चौबीस है तो इधर आएगा तो प्लस में चौबीस हो जाएगा, और ये माइनस में सोलह है तो इधर आएगा तो प्लस में सोलह हो जाएगा, और ये माइनस तीन पहले ही लिखा है तो वैसे हम लिख लेंगे। तो हम इसे हल करेंगे तो देखिए आठ नौ सत्रह यक्स हो जाएगा माइनस छः यक्स बराबर, इसे हम प्लस कर लेंगे तो हो जाएगा हमारा, इसे हम प्लस करेंगे तो हो जाएगा अंठावन माइनस तीन, इसे हम घटाएंगे तो ग्यारह यक्स बराबर, इसे हम घटाएंगे तो पचपन, तो यक्स बराबर पचपन बटा में ग्यारह, तो कटा लेंगे तो ग्यारह पच्चे पचपन, यानी कि उत्तर हो जाएगा हमारा यक्स बराबर पाँच। तो हमने हल कर लिया तो हमारा उत्तर आया है पाँच। तो हम क्या करेंगे, सवाल में हमारा कहा था कि हल करिए और उत्तर की जांच करिए, तो हमने हल तो कर लिया है, अब हम इसका उत्तर का जांच करेंगे। हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ सवाल पर रख देना है। जो हमारा आया है यक्स बराबर पाँच, तो जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ वहाँ पर हम पाँच रख देंगे। तो चलिए उत्तर की जांच करते हैं। तो सवाल था हमारा ये, तो हमारा जो यक्स बराबर पाँच आया है, जहाँ जहाँ यक्स है वहीं पर हम पाँच रख देंगे। तो यहाँ पर यक्स है तो हम लिख लेंगे पाँच प्लस तीन बटा में दो माइनस, यहाँ पर तीन है और यक्स यहाँ पर कुछ नहीं है तो गुणा का निशान माना जाता है, और यक्स का मान लिख लेंगे हम पाँच प्लस एक बटा में चार बराबर, यहाँ पर दो है तो दो वैसे लिख लेंगे, यक्स का मान पाँच माइनस दो बटा में तीन और माइनस दो बटा में एक। बस हमें इसे हल करना है, हमने मान भी रख लिया है। तो हम इसे छोटा सा छोटा रूप कर लेते हैं, तो इसे हम जोड़ लेंगे तो हो जाएगा आठ बटा में दो माइनस तीन पाँच पंद्रह एक सोलह बटा में चार।
कर लेंगे बराबर दो पाँच दस माइनस दो बटा में सॉरी दो दूना के चार हो जाएगा, ये हमारा चार हो जाएगा। यहाँ पर हम पाँच माइनस दो में दो का गुणा करेंगे तो दो पाँच दस माइनस दो दूना के चार बटा में तीन माइनस दो बटा में एक, तो करेंगे हम आठ बटा में दो माइनस सोलह बटा में चार बराबर दस में से चार जाएगा हमारा हो जाएगा छः बटा में तीन माइनस दो बटा में एक। तो हम क्या करेंगे अब इसको एलसीएम लेकर हल कर लेंगे। तो देखिए एलसीएम लेकर हल कर लेते हैं हम। तो इसका हम करेंगे तो चार दो का एलसीएम लेंगे तो हमारा हो जाएगा चार, जब चार में दो का भाग देंगे तो हमारा हो जाएगा दो, दो आठ सोलह माइनस चार में चार का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, एक में सोलह का गुणा करेंगे तो सोलह ही होगा बराबर तीन में तीन और एक का एलसीएम लेंगे तो हमारा तीन होगा, तीन में तीन का भाग देंगे तो हमारा एक होगा, एक में छः का गुणा करेंगे तो छः हो जाएगा माइनस तीन में एक का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा। आपको पता है किसी संख्या में एक का भाग देने को वही संख्या प्राप्त होता है, तो हम तीन में एक का भाग देंगे तो हमारा तीन होगा, तीन दूना के छः, ये हमारा छः हो जाएगा। तो देखिए जब हम सोलह में से सोलह घटाएंगे तो हो जाएगा हमारा जीरो बटा में चार, इसका हो जाएगा जीरो बटा में चार, और छः में से छः घटाएंगे तो इसका हो जाएगा जीरो बटा में तीन। यानी कि देखिए किसी भी देखिए जीरो में अगर हम चार का भाग देंगे तो हमारा जीरो ही होगा, जीरो में तीन का भाग देंगे तो हमारा जीरो ही होगा। किसी भी संख्या में गुणा हो चाहे भाग हो, जीरो से होता है तो जीरो ही मान होता है। देखिए जैसे हो गया हम अगर पाँच में जीरो का गुणा करेंगे तो जीरो ही होगा, अगर पाँच में जीरो से भाग देंगे तो हमारा इसका भी जीरो ही मान होगा। तो इसलिए देखिए जीरो में चार का भाग देंगे तो हमारा जीरो ही होगा, जीरो में तीन का भाग देंगे तो हमारा जीरो ही होगा, यानी कि जीरो बराबर जीरो, जीरो बराबर सॉरी जीरो बराबर जीरो, यानी कि जो हमारा सवाल आया था यक्स बराबर पाँच वो हमारा बिल्कुल सही है, क्योंकि हम उसका उत्तर का जांच कर रहे हैं तो हमारा आ रहा है जीरो बराबर जीरो, यानी कि दोनों पक्ष का हल करने पर बराबर आ रहा है उत्तर, यानी कि हमारा सवाल जो यक्स बराबर पाँच था वो बिल्कुल सही है। यक्स बराबर पाँच जो हमारा बिल्कुल आया था तो वो हमारा बिल्कुल सही है। तो धन्यवाद। इसका हम अगला देखेंगे सवाल, आपको अगले वीडियो में बताएंगे।